Hello student, how are you? तो प्यारे बच्चों, आज हम क्लास टेन NCERT का एक्सरसाइज 1.2 स्टार्ट करने वाले हैं। और इसमें आप देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन पे हम डिस्कशन करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर वन आपका है prove that under root five is irrational number. तो बच्चों देखिए, रेशनल और इरेशनल नंबर के कॉन्सेप्ट को पहले समझ लीजिए कि वास्तव में रेशनल नंबर क्या होता है और इरेशनल नंबर क्या होता है। तो प्यारे बच्चों देखिए, अगर कोई नंबर है, अगर उसको ए अपान बी के फॉर्म में हम लिख पाते हैं तो that is rational number. A और बी यहाँ क्या है, इंटीजर्स है। और अगर कोई भी नंबर है उसको ए अपान बी के फॉर्म में हम रिप्रेजेंट नहीं कर सकते हैं तो उसको इरेशनल नंबर कहते हैं। जैसे अंडर रूट फाइव जो है, यहाँ पे एक नंबर दिया हुआ है, इसको हमें प्रूव करना है कि यह इरेशनल है, यानी इसको हम ए अपान बी के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। तो इस क्वेश्चन को प्रूव करने के लिए हमको एक टेक्निक का इस्तेमाल करना है। तो देखिए यहाँ लिखा the proof is based on a technique that is called proof by contradiction. तो कॉन्ट्राडिक्शन मेथड का इस्तेमाल करके हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और यह प्रूव करने का प्रयास करेंगे कि अंडर रूट फाइव या रेशनल नंबर ना होके यह एक इरेशनल नंबर है। तो डियर स्टूडेंट, सबसे पहले तो हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना, अगर स्टार्ट करना है तो हमें ये मानना पड़ेगा कि अंडर रूट फाइव एक रेशनल नंबर है, तभी कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से हम इसको प्रूव कर पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Let us assume to contrary that under root five is rational. हमने एज्यूम कर लिया कि अंडर रूट फाइव क्या है, एक रेशनल नंबर है, क्योंकि अभी पता तो नहीं है कि ये इरेशनल ही है, ये तो हमको प्रूव करके दिखाना है, तो इसलिए हमने कॉन्ट्रेरी मेथड पे अंडर रूट फाइव को रेशनल मान लिया। Now if possible under root five is rational then its simplest form be a upon b. अगर अंडर रूट फाइव को आप रेशनल मानते हैं तो जाहिर सी बात है इसको ए अपान बी के फॉर्म में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जहां ए और बी कहाँ क्या है, इंटीजर्स है, और इसमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, केवल वन ही कॉमन फैक्टर है, ये को प्राइम नंबर है, और यहाँ वी की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए, ये भी कंडीशन है। तो now under root five equal to a upon b, क्योंकि हमने अंडर रूट फाइव को रेशनल नंबर माना है तो इसलिए under root five equal to क्या आ जाएगा, ए अपान बी। अगर अब इसको मल्टीप्लाई कर दिया अंडर रूट फाइव को बी को से, तो under root five b equal to हो जाएगा ए। तो स्टूडेंट इसके बाद का स्टेप, तो हमने देखा under root five equal to a upon b, then under root five b equal to हो जाएगा ए के। Now on squaring both side, ये हो जाएगा five b square equal to a square. On squaring both side. Okay, done. Next is, let this is equation number 1. Okay, now here you are looking that 5 divide what? B square. Hence 5 also divide a square, क्योंकि फ-, बी स्क्वायर का एक फैक्टर अगर 5 है और दोनों इक्वल है ए स्क्वायर और बी स्क्वायर, तो ए स्क्वायर का फैक्टर भी 5 होगा। And by the theorem, and by the theorem it follows that 5 is also the factor of A, means A is also divisible by 5. ये भी एक थ्योरम है कि अगर कोई स्क्वायर है उसका वो 5 से डिवाइड हो रहा है तो उसका अंडर रूट भी 5 से डिवाइड होना चाहिए। तो स्टूडेंट इसके बाद का स्टेप देखिए। अब यहाँ पे अगर देखिए, यहाँ अगर ए ये 5 से डिवाइड हो रहा है तो लेट ए 5 तो एक फैक्टर है ही है, दूसरा फैक्टर सी मान लेते हैं। तो for some integer c, here c is a integer, for some integers c. यहाँ तो आया समझ में बच्चों। तो इसके आगे का स्टेप हम देखते हैं कि अगर हमने यहाँ पे लिखा हुआ five b square equal to a square, तो ए स्क्वायर की वैल्यू यहाँ से क्या हो जाएगी, ए स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा twenty five c square, a square equal to हो जाएगा ट्वेंटी फाइव सी स्क्वायर। और इस वैल्यू को अगर इक्वेशन नंबर 1 में रखते हैं, putting value in equation 1. तो ये क्या हो जाएगा, ये फाइव बी स्क्वायर तो यहाँ पे है ही, और ए स्क्वायर की जगह पे लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव सी स्क्वायर। अब देखिए यहाँ फाइव कॉमन है, फाइव से डिवाइड किया तो बी स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा five C square dividing by five. इस तरह से आपने अगर फाइव से डिवाइड किया तो आपने देखा कि बी स्क्वायर ये फाइव सी, तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर सी का एक फैक्टर फाइव है सी स्क्वायर का, तो बी स्क्वायर का भी फैक्टर फाइव होगा। इस, it means five divides B square and therefore according to theorem five also divide B according to theorem. पहले ही अभी एक स्टेप पहले हम इसकी चर्चा कर चुके हैं, कोई स्क्वायर है उसका अगर नंबर फाइव से डिविजल होता है तो उसका ये स्क्वायर हटाने के बाद वो नंबर भी उसका एक फैक्टर फाइव होगा। तो इस तरह से एक चीज़ हमको यहाँ पे मिलती है कि ये जो नंबर हैं ए और बी, इन दोनों का कॉमन फैक्टर क्या हो गया, ये फाइव हो जाता है। ओके, आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। ये जो कैलकुलेशन अभी तक हमने किया है इसके आधार पे ये प्रूव होता है कि five should be common factor of A and B. Five should be common factor of A and B, right. लेकिन अगर ए इक्वल टू फाइव सी रखने पे इस तरह से हमारा एक फैक्टर आता है कि फाइव दोनों का फैक्टर है, लेकिन एक कॉन्ट्रडिक्शन यहाँ एराइज होता है। But this contradicts that A and B have no common factor other than one. याद कीजिए फर्स्ट जब हमने कैलकुलेशन स्टार्ट किया है इसका, तभी हमने लिख दिया है कि ए और बी इंटीजर्स हैं और ए और बी के बीच वन के अलावा और कोई नंबर कॉमन नहीं है। लेकिन यहाँ कैलकुलेशन करने के आधार पे हमारा क्या रिजल्ट आ रहा है कि फाइव ए और बी के बीच कॉमन है। तो एक कॉन्ट्राडिक्शन यहाँ अराइज हुआ, तो राइट करिए but this contradicts, but this contradicts that A and B have no common factor, A and B have no common factor other than 1। अब देखिए दो अलग-अलग विरोधाभासी बातें आ गई। एक में कह रहा है 5 जो है कॉमन होना चाहिए ए और बी का बीच में, जबकि जब हमने इसको रेशनल माना था उस समय कंडीशन क्या आ रही थी कि केवल 1 ही इसके बीच कॉमन है और कोई नंबर नहीं। तो दो अलग-अलग बातें आ रही हैं। तो this contradiction arises by assuming that under root 5 is rational. ये कॉन्ट्राडिक्शन आया कैसे? क्योंकि हमने अंडर रूट 5 को रेशनल माना था, इससे ये पता, मतलब ये सोल्यूशन आया कि 5 उसके बीच कॉमन होना चाहिए। राइट कीजिए, this contradiction arises by assuming that under root 5 is rational. यानी ये जो विरोधाभास स्टार्ट हुआ ये इस वजह से हुआ क्योंकि हमने ऑलरेडी मान रखा था कि अंडर रूट 5 रेशनल नंबर है। तो इस कॉन्ट्राडिक्शन के कारण अब क्या होता है, यह प्रूव होता है, hence it is proved that under root 5 is an irrational. यानी ये हमारा जो एज्यूमिंग किया था हमने ये रेशनल नंबर, ये सही नहीं उतरा। अगर ये रेशनल नहीं है तो क्या हो जाएगा, इरेशनल हो जाएगा। इस तरह से स्टूडेंट, ये क्वेश्चन नंबर 1 का नंबर 2 स्टार्ट करने वाले हैं।
तो स्टूडेंट अब क्वेश्चन
क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, prove that 3 plus 2 under root 5 is irrational number. तो इसमें हम देखेंगे कि ये जो है कैसे इरेशनल प्रूव करते हैं। तो सोल्यूशन में फिर हम वही टेक्निक ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन का इस्तेमाल करेंगे। तो हम इसमें लेंगे let if possible assume 3 plus 2 under root 2 be rational. इसको हमने रेशनल मान लिया, और अगर इसको रेशनल मानते हैं तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में अगर राइट करना है तो ए अपान बी के फॉर्म में हम राइट कर सकते हैं। तो आपको पहले से ही पता है, फर्स्ट क्वेश्चन में हमने बताया कि ए एंड बी क्या है, इंटीजर्स हैं, और बी की वैल्यू 0 नहीं होनी चाहिए। देन 3 प्लस 2 अंडर रूट 5 क्या हो जाएगा, ए अपान बी के इक्वल हो जाएगा, यानी 2 अंडर रूट 5 इक्वल टू हो जाएगा ए अपान बी, ये प्लस 3 इधर आ गया तो माइनस 3, ठीक है ना। तो अंडर रूट 5 2 इधर आएगा वन बाई टू हो जाएगा, ए अपान बी माइनस 3 हो जाएगा। इस तरह under root 5 equal to A upon two B minus three upon two के होगा। तो इसके आगे का स्टेप स्टूडेंट हम देखते हैं।
Now now a upon b is rational number, is rational, then a upon 2b, this will be also rational. अगर a upon b rational है तो a upon 2b भी रेशनल होगा, क्योंकि a और b दोनों इंटीजर्स है और 2 ऑलरेडी ये नंबर्स है। इसके आगे का देखिए स्टेप, ये हो जाएगा two a upon two b minus three, ये भी क्या हो जाएगा, इज आल्सो रेशनल, ये भी रेशनल हो जाएगा, क्योंकि रूल्स है कि अगर रेशनल नंबर से कोई दूसरा रेशनल नंबर माइनस किया जाए तो जो रिजल्ट आता, आंसर आएगा वो भी रेशनल होगा। तो आप राइट कर लीजिए यहाँ पे, सिंस रीजन यहाँ लिख दीजिए, since difference of rational number is rational, differences जो है रेशनल नंबर के वो रेशनल ही होंगे, तो ये वैल्यू भी रेशनल हो जाएगी। तो इस तरह से अगर हम देखें तो इक्वेशन 1 से हम क्या प्रूव होता है कि अंडर रूट फाइव क्या हो जाएगा, वो रेशनल प्रूव हो जाएगा, क्योंकि इस वैल्यू के बराबर था अंडर रूट फाइव। तो लिखिए so under root five is also proved rational. लेकिन अब यही देखिए, इसके पहले के क्वेश्चन हमने क्या प्रूव किया था कि अंडर रूट फाइव क्या है, एक इरेशनल नंबर है, ठीक है ना। तो ये कहाँ से हमने यहाँ कैलकुलेशन से हम क्या देख रहे हैं, from equation 1 under root five prove हो जा रहा है रेशनल। इस तरह से एक कॉन्ट्राडिक्शन एराइज हो रहा है। तो but it given that under root five is rational, but under root five is an irrational number. Already हमको पता है कि ये रेशनल नहीं है, इरेशनल नंबर। तो अगर ये इरेशनल नंबर है तो इसका मतलब है कि यहाँ कॉन्ट्राडिक्शन एराइज हो रहा है। तो thus we arrive at a contradiction. लिखिए thus we arrive at a contradiction.
अब इस कॉन्ट्राडिक्शन से क्या प्रूव हुआ कि since the contradiction arise by assuming 3 plus 2 under root 5 rational, तो इसलिए कॉन्ट्राडिक्शन वहां से उत्पन्न हुआ। तो अगर ये रेशनल नहीं है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ये प्रूव हो गया कि यह एक इरेशनल नंबर होगा। तो राइट करिए, since the contradiction, since the contradiction arises by assuming that 3 plus 2 under root 5 is rational, तो ऐसा तो हुआ नहीं। हेंस कॉन्ट्राडिक्शन के कारण क्या प्रूव हो गया कि 3 प्लस अंडर रूट, लिखिए, hence 3 plus 2 under root 5 is proved to be irrational, proved to be irrational. क्यों? क्योंकि रेशनल मान के जब हमने लगाया तो कॉन्ट्राडिक्शन अराइज हुआ, क्योंकि यहाँ पे ये नंबर तो जो इक्वेशन नंबर 1 में सेकंड साइड है वो रेशनल प्रूव हो रहा है, और फर्स्ट साइड वो हम देख रहे हैं कि ऑलरेडी इरेशनल है, तो दोनों में कॉन्ट्राडिक्शन अराइज हुआ। और इस कॉन्ट्राडिक्शन टेक्निक के आधार पे हमने ये प्रूव कर दिया कि अगर ये रेशनल नहीं है तो ये क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। क्वेश्चन नंबर 3 पे, तो क्वेश्चन नंबर 3 देखिए क्या है कि prove that the following are irrational. Question number 3 में 3 पार्ट हैं और इन तीनों नंबरों को हमको प्रूव करना है कि ये इरेशनल है। जैसे यहाँ पे फर्स्ट पार्ट है 1 upon under root two, second seven under root five और third six plus under root two. तो इन तीनों क्वेश्चन को वन बाय वन हम आपको प्रूव करके दिखाएंगे कि कैसे ये रेशनल नंबर नहीं है बल्कि इरेशनल नंबर है। तो आते हैं सोल्यूशन पे, पहले 1 अपान अंडर रूट टू को लेते हैं। तो एज्यूम करते हैं पहले, if possible let assume that 1 upon under root two be rational. एक बार इसको रेशनल मान लिया, and let simplest form be a upon b. अगर रेशनल मान लिया तो 1 अपान अंडर रूट टू किसके बराबर हो जाएगा, ए अपान बी के इक्वल हो जाएगा। और a and b are here integers और बी की वैल्यू वो जीरो नहीं होनी चाहिए। तो यहां से अगर मान लो अंडर रूट टू को हम रेसिप्रोकल करते हैं तो ए अपान बी का क्या हो जाएगा, b upon a. Equation number 1 मिल गया। अब यहाँ पे क्या होता है, ए अपान बी आपको मालूम ऑलरेडी ये इंटीजर से बना है, रेशनल नंबर है, तो बी अपान ए भी रेशनल हुआ, क्योंकि अगर रेशनल नंबर को रेसिप्रोकल किया जाए तो उसका रिजल्ट भी रेशनल होता है। यहाँ लिख दिया हमने कि रेसिप्रोकल ऑफ रेशनल नंबर भी रेशनल। तो इससे क्या प्रूव हुआ, so under root two is also rational. Equation number 1 में देखा जाए अगर ये नंबर रेशनल है तो ये नंबर अंडर रूट टू भी इस तरह से रेशनल दिख रहा है। लेकिन अब हमको पहले ही पता है कि अंडर रूट टू क्या है, वह रेशनल नंबर तो है नहीं, ये जो है इरेशनल नंबर है। तो इसके आगे का स्टेप देखते हैं। Thus, thus we arrive at a contradiction. Thus we arrive at a contradiction. अब देखिए यहाँ विरोधाभासी बातें हो रही नहीं। एक तरफ तो हम कह रहे हैं कि अंडर रूट टू रेशनल है और दूसरी तरफ हमको पहले से ही मालूम है कि under root two rational number है ही नहीं, इरेशनल नंबर है, ठीक है ना। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन अराइज कैसे हुआ? तो since the contradiction arise by, since the contradiction arise by assuming 1 upon under root 2 is rational. हमने 1 upon under root 2 को चूंकि रेशनल मान लिया, इसीलिए इस तरह का कॉन्ट्राडिक्शन अराइज हुआ। तो इस तरह से ये प्रूव होता है कि यह नंबर वास्तव में 1 upon under root two rational मानने लायक नहीं है। तो क्या हो जाएगा, इससे ये प्रूव होता है, hence it is prove that, hence it is proved that 1 upon under root 2 this is an irrational. और यही आपको प्रूव भी करना था, रेशनल नहीं है तो क्या हो जाएगा, तो इरेशनल हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 के ही सेकेंड पार्ट पे। तो स्टूडेंट आपको पता है कि सेकेंड पार्ट जो हमारा था वो है कि हमको प्रूव करना है कि सेवन अंडर रूट फाइव ये क्या है, यह भी एक इरेशनल नंबर है। तो यहाँ पे भी एज्यूम करना पड़ेगा क्योंकि कॉन्ट्राडिक्शन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना है, तो पहले हमको इसको रेशनल मानना पड़ेगा। तो let us assume that, write करिए, let us assume that seven under root five is a rational. तो अभी हमने पहले इसको कॉन्ट्राडिक्शन के लिए इरेशनल प्रूव करना है तो रेशनल मानना पड़ेगा, ठीक है ना। And simplest form be, and simplest form B A upon B. और अगर सेवन अंडर रूट फाइव को हमने रेशनल मान लिया तो जाहिर सी बात है इंटीजर्स के रूप में ए और बी को हम लिखेंगे ए अपान बी। और इस तरह से हम देख रहे हैं कि बी की वैल्यू जो है ये जीरो नहीं होनी चाहिए, ये भी कंडीशन होता है। तो यहाँ से अगर एज्यूम करते हैं then seven under root five equal to क्या हो जाएगा, ए अपान बी के हो जाएगा। ठीक है, तो इस कंडीशन में देखिए अगर अंडर रूट फाइव यहाँ रखते हैं, सेवन इधर मल्टीप्लाई इधर आएगा तो नीचे आ जाएगा सेवन बी के आ जाएगा। ये हो गया हमारा इक्वेशन नंबर वन हो गया, राइट। तो देखिए अब हमको पहले ही पता है नाउ ए अपान बी चूंकि क्या है आर रेशनल, तो बी अपान, अब देखिए ए अपान सेवन बी क्या हो जाएगा, A upon seven B is R S, ये भी रेशनल हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि ए अपान बी रेशनल है तो ए अपान सेवन बी भी सेवन बी तो एक रेशनल नंबर ही है, उसको लगाने पे रेशनल ही आएगा, ठीक है ना। तो आगे देखिए rational number divide by rational is also divide, reason लिख दीजिए, rational number divide by rational is rational, क्योंकि ये रेशनल नंबर था, इसको सेवन जो कि एक रेशनल नंबर है ऑलरेडी उससे डिवाइड किया तो जो रिजल्ट मिला वह आपको क्या मिल गया, रेशनल। तो इस तरह से यहाँ क्या प्रूफ होता है, so under root five is rational from equation one. Equation one तो यही प्रूव करता है कि अगर ए अपान सेवन बी रेशनल हमने प्रूव किया तो ये नंबर भी क्या हो जाएगा, रेशनल हो जाएगा। लेकिन आप लोग जानते हैं कि ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हमने ऑलरेडी इसको क्वेश्चन नंबर वन में प्रूव किया है कि अंडर रूट फाइव क्या है, एक रेशनल नंबर ना होके क्या है, एक इरेशनल नंबर है। तो इस तरह से कॉन्ट्राडिक्शन फिर से राइज हुआ। अब कॉन्ट्राडिक्शन राइज हुआ तो इसका मतलब जो एज्यूम हमने किया था वो हमारा एज्यूमिंग सही नहीं था। तो लिखते हैं so but it is given that under root five is an irrational. आपको पता है कि ये हमने भले यहाँ से इक्वेशन वन से प्रूव कर दिया कि अंडर रूट फाइव रेशनल है, लेकिन यहाँ पे तो हमको पहले से पता है कि अंडर रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है। तो यहाँ से क्या होता है, एक कॉन्ट्राडिक्शन एराइज होता है। लिखिए thus we arrive at a contradiction, thus we arrive at a contradiction. हमको एक विरोधाभास, दो अलग-अलग बातें पता चलती है। एक तरफ तो हम कह रहे हैं अंडर रूट फाइव रेशनल है, दूसरी तरफ हमको पता है कि इरेशनल है। तो दो अलग-अलग बातें आने का मकसद से क्या प्रूव होता है, ये तरह कॉन्ट्राडिक्शन क्यों आया, क्योंकि हमारी एज्यूमिंग क्या थी, वो रॉन्ग थी, हमने सही एज्यूम नहीं किया। Since the contradiction arise by, write कीजिए, since the contradiction arise by assuming, क्या चीज एज्यूम किया था हमने कि seven under root five, seven under root five is a rational. ऐसा एज्यूम करने के कारण ही ये कॉन्ट्राडिक्शन एराइज हो रहा है। तो ऐसा अगर है तो इसका मतलब है कि सेवन अंडर रूट फाइव का जो एज्यूम हमने किया था कि ये रेशनल है, वह सही नहीं है। Hence it is proved that, write कीजिए, hence it is proved that seven under root five is irrational. अगर रेशनल नहीं है तो क्या प्रूव होता है, ये प्रूव हो जाता है by the technique of contradiction कि यह एक इरेशनल नंबर है। क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट थ्री जो कि है six plus under root two, इसको हमको प्रूव करना है कि यह एक इरेशनल नंबर है और यह इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन भी है। तो इसके बाद हम लोगों का क्लास यहीं पे आज एंड हो जाएगा। तो अब इफ पॉसिबल फिर आपको एक जिम करना है, क्योंकि कॉन्ट्राडिक्शन मेथड में क्या है, आपको कॉन्ट्रेरी जो है उसका कॉन्ट्राडिक्शन करना है, एज्यूमिंग जो करना है वो कॉन्ट्रेरी करना है। तो अगर यहाँ इरेशनल प्रूव करना है तो पहले हम क्या मानेंगे इसको कि six plus under root two is rational, और अगर रेशनल है तो फिर अगर हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखते हैं तो ए अपान बी के फॉर्म में लिखेंगे, क्योंकि ए और बी यहाँ क्या है, इंटीजर्स है, और बी की वैल्यू कंडीशन ये है कि जीरो नहीं होनी चाहिए। अगर इस तरह से हमने ए अपान बी के केस में इसको लिखा तो six plus under root two equal to A upon B हो जाएगा। अंडर रूट टू, ये सिक्स इधर प्लस से इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस। तो ये हमको मिला इक्वेशन नंबर वन। तो अब देखिए यहाँ पे हमको ऑलरेडी पता है कि ए और बी चूंकि इंटीजर्स हैं तो ए अपान बी क्या होगा, यह रेशनल नंबर होगा। रेशनल नंबर होने के कारण अगर इसमें से सिक्स, सिक्स भी रेशनल नंबर है, वो माइनस किया तो इससे जो रिजल्ट मिला वो भी क्या होगा, ये भी रेशनल होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि डिफरेंस ऑफ रेशनल नंबर क्या होता है, वो भी रेशनल ही होता है। यहाँ पे राइट कर दिया हमने। तो इससे क्या प्रूव होता है, इक्वेशन नंबर वन से ये प्रूव होता है कि अगर इधर वाली वैल्यू रेशनल है तो इधर वाली वैल्यू भी रेशनल होगी, यानी अंडर रूट टू ये भी प्रूव हो रहा है कि ये रेशनल नंबर है। लेकिन आपको मालूम है कि अंडर रूट टू तो रेशनल नंबर है नहीं, तो यहाँ पे क्या हुआ, एक कॉन्ट्राडिक्शन एराइज होता है। तो ऐसा कॉन्ट्राडिक्शन एराइज क्यों हुआ, क्योंकि हमने जो एज्यूम किया, हमने एज्यूम क्या किया था कि six plus under root two यह एक रेशनल नंबर है, तो कहीं ना कहीं हमारी एज्यूमिंग जो है वह सही नहीं थी, इसलिए हमारा सोल्यूशन जो है करने पर जो सोल्यूशन आ रहा है उसमें कॉन्ट्राडिक्शन एराइज हो रहा है। तो इस तरह हम लिख सकते हैं कि लिखिए, but it is given that under root two is irrational, under root two is irrational. तो अब प्रूफ तो हो रहा है रेशनल, लेकिन वास्तव में आपको मालूम है कि अंडर रूट टू तो एक इरेशनल नंबर है। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन आया कैसे, लिखिए, thus we arrive at a contradiction, thus we arrive at a contradiction. Contradiction हो गया तो सिंस तक, और कॉन्ट्राडिक्शन अराइज क्यों हुआ, क्योंकि हमारा एज्यूम जो था वो रॉन्ग था। Since the contradiction arises by assuming 6 plus under root 2 rational, तो इसका मतलब हमारा एजम्पशन जो है वो रॉन्ग था। Hence it is proved, hence it is proved that 6 plus under root 2 is an irrational. तो इस तरह से स्टूडेंट हमने इस चैप्टर में देखा कि रेशनल और इरेशनल के बीच का क्या कॉन्ट्राडिक्शन है। तो अब ये सारे क्वेश्चन आप देखिए तो कमोबेश एक ही पैटर्न पे आधारित थे और इस पैटर्न या टेक्निक का नाम क्या था, प्रूव बाय कॉन्ट्राडिक्शन। तो ये कॉन्ट्राडिक्शन मेथड से हमने ये जो तीन क्वेश्चन थे इन तीनों क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको बता दिया और आप लोगों को उम्मीद है कि ये सारे स्टेप्स समझ में आए होंगे। एक बार फिर से आप लोग इसको कॉपी में सॉल्व करेंगे तो थोड़ा बहुत जो कन्फ्यूजन होगा वो भी दूर हो जाएगा। तो स्टूडेंट यहीं पे हमारा क्लास आज ख़त्म होता है।